एवरीवन, यदि आप भी एक CSC सेंटर खोलना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको CSC के लिए registration करना होगा। और CSC का registration सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और उसी से डिसाइड होता है कि किसको CSC मिलेगा किसको नहीं, और उसमें कितना टाइम लगता है। और CSC सबसे इम्पोर्टेंट इसलिए होता है क्योंकि उसी के आधार पे आपको अप्रूवल भी मिलता है और rejection भी उसी के आधार पे होता है कि यदि आप सही से registration नहीं कर पाए तो CSC उसे रिजेक्ट कर देता है। तो इस वीडियो में आज हम देखेंगे कि किस तरीके से CSC के लिए registration कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपको गूगल पे जा कर के CSC registration लिखना होगा। CSC registration टाइप करने के बाद जो सबसे ऊपर फर्स्ट वेबसाइट खुल के आता है उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ अप्लाई का ऑप्शन दिख रहा होगा। अप्लाई में क्लिक करने के बाद यहाँ न्यू registration पे जाना है। न्यू registration पे क्लिक करने के बाद ये खुल जाएगा। यहाँ पे सिलेक्ट करना है CSC VLE और CSC VLE select करने के बाद यहाँ टीसी सर्टिफिकेट नंबर मांग रहा है। टीसी सर्टिफिकेट नंबर यदि आपके पास नहीं है तो टीएससी रजिस्ट्रेशन नंबर भी यहाँ डाल करके आप इसको आगे कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ यहाँ टीसी नंबर डालना होगा या मोबाइल नंबर डालना होगा। इसके बाद कैप्चा फिल करके सबमिट पे क्लिक करना है। सब फिल करने के बाद यहाँ सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी सब आ जाएगा। यहाँ आपको आधार कार्ड, अपना आधार कार्ड या वीआईडी नंबर डालना है तो यहाँ अपना आधार कार्ड या वीआईडी नंबर डालिए। उसके बाद यहाँ मेल फीमेल सेलेक्ट करके अपना स्टेट और डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है कि रूरल रूरल एरिया में है या अर्बन है, यानी गांव गांव क्षेत्र में है या फिर आप शहरी क्षेत्र में है। यदि आप गांव क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो रूरल में सेलेक्ट करना है, आप शहरी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो अर्बन में। उसके पास ओटीपी पे क्लिक करना है, ओटीपी ऑथेंटिकेशन पे क्लिक करना है, कैप्चा फिल करके यहाँ टिक करके और सबमिट कर देना है।
यहाँ सब अच्छा से फिल करने के बाद यहाँ फिर सबमिट पे क्लिक करना है, सबमिट कर देना है इसको। सबमिट करने के बाद इस तरह का पेज ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ आपको टिक कर देना है और ओटीपी पे क्लिक करना है, एसएमएस और ईमेल दोनों पे करना है और फिर जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है। जनरेट ओटीपी पे करने के बाद आपके पास एक ओटीपी आएगा, उसको ओटीपी यहाँ इंटर करके वैलिडेट करना है। ओटीपी इंटर करने के बाद यहाँ वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको 15 मिनट का सेशन का टाइम मिलेगा, उसके अंदर में आपको ये फुल अप्लाई कर देना है। तो यहाँ ये सारा चीज़ आपके ऊपर वेरीफाइड होकर के आ जाएगा, आपका ईमेल आईडी, आपका मोबाइल नंबर, आपका टीसी नंबर या टीसी सर्टिफिकेट। उसके बाद यहाँ अपना जिस नाम से आप कर रहे हैं उस उनका इमेज डालना है, यानी कि यहाँ पे आपको पासपोर्ट साइज फ़ोटो करना है और ये मैक्सिमम 20 के बी का होना चाहिए। और यहाँ पे आपको क्विस्क नेम डालना है कि आप अपना CSC centre का नाम क्या डालना चाहते हैं, उसका स्ट्रीट, यहाँ पे उसका सारा एड्रेस डालना है, यहाँ सब डिस्ट्रिक्ट डालना है और यहाँ लोकल अर्बन बॉडी डालना है। इस तरीके से आप यहाँ फुल यहाँ एड्रेस डालना है आपको। और एड्रेस पे एड्रेस करने एड्रेस डालने के बाद पैन डिटेल डालना है, इंडिविजुअल है या कंपनी है तो आप ऑब्वियसली अगर CSC के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो इंडिविजुअल ही होगा। यहाँ इंडिविजुअल पर करके यहाँ पैन डालना है। चलिए मैं पहले उतना कर लेता हूँ।
फिर आपको यहाँ अपना बैंकिंग डिटेल डालना होगा कि आपका अकाउंट क्या है, सेविंग अकाउंट है या करंट अकाउंट है, किसके नाम से है, आईएफएससी कोड, ब्रांच नेम और ब्रांच में किसी किसी भी पर्सन का ब्रांच का कॉन्टैक्ट नंबर डालना है। यहाँ आपका बैंक अकाउंट नंबर डालना है। यहाँ कैंसिल चेक या पासबुक का एक फ़ोटो ब्राउज करके यहाँ अपलोड करना है। उसके लिए उसके बाद फिर केवाईसी के लिए डॉक्यूमेंट आप यहाँ कोई भी डॉक्यूमेंट लगा सकते हैं, Aadhaar, passport, driving licence, voter ID card या जॉब कार्ड लगा करके उसका फ़ोटो अपलोड करना है। वो भी 10 से 80 के बी के बीच में होना चाहिए। इसके बाद यहाँ टिक पे क्लिक करना है, इसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है। यहाँ आईएफएससी कोड डालने के बाद यहाँ खुद स्टेट जो भी आपका ब्रांच, जिस भी ब्रांच में आपका अकाउंट होगा वो ब्रांच का लोकेशन यहाँ पे ले लेगा। आपको यहाँ पे ब्रांच नेम डालना होगा और यहाँ ब्रांच का कॉन्टैक्ट नंबर डालना है। यहाँ पे फिर आपको अपना अकाउंट नंबर डालना होगा। यहाँ आपको कैंसिल चेक डालना है। यदि आपके पास कैंसिल चेक नहीं है तो आपका जो ब्रांच का पासबुक है वो पासबुक का आप अच्छा से उसको स्कैन करवा के उसको डाल सकते हैं। लेकिन उसमें एक बात का ध्यान रखिएगा कि पासबुक में आपका फ़ोटो होना चाहिए, प्लस उसमें ब्रांच का मोहर लगा होना चाहिए और उस पर साइन सिग्नेचर होना चाहिए, तभी वैलिडेट करेगा, नहीं तो उसको फिर रिजेक्ट कर देगा। यहाँ पे एक केवाईसी करना है। केवाईसी के लिए आप कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद यहाँ टिक पे क्लिक करना है। टिक पे यहाँ टिक कर देना है सारा कि इस, इस चीज़ को जो भी है सब सही है, और उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आप CSC VLE registration आपका सबमिट हो गया है। ये आपका एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर है। इस रेफरेंस नंबर से ही आप आगे अपना एप्लीकेशन का स्टेटस को चेक कर सकते हैं। चलिए मैं आपको करके दिखा देता हूँ। ये है रहा रेफरेंस नंबर। इस रेफरेंस नंबर को कॉपी कर लेता हूँ मैं। अब इसको यहाँ अप्लाई पे जाने के बाद चेक स्टेटस पे क्लिक करना है। चेक स्टेटस पे क्लिक करने के बाद ये जो रेफरेंस नंबर मिला है, रेफरेंस नंबर को यहाँ आपको कॉपी कर लेना है। रेफरेंस नंबर डालने के बाद यहाँ आपको कैप्चा दिख रहा होगा, कैप्चा को यहाँ फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपका CSC का जो registration किए हैं उसका एप्लीकेशन का registration का स्टेटस चेक बता देगा। जैसे अभी इसको अभी जस्ट किए हैं तो यहाँ दिखा रहा है कि अंडर रिव्यू में है। आपको डीजीमेल का डीजीमेल रिसीव होगा अगर आपका क्वालिटी इसका चेक हो जाता है और सारा चीज़ हो जाएगा और अप्रूव अप्रूव हो जाएगा तो। तो इस तरीके से आपको CSC का registration करना है। ये CSC का registration हो गया है और ये आपका रेफरेंस नंबर इसको कॉपी करके रख लें और या फिर आप इसको यहाँ प्रिंट भी कर सकते हैं, प्रिंट पे क्लिक करके। तो ये रहा आपका CSC का registration कैसे करना है। यदि आपको किसी भी तरह का प्रॉब्लम है तो मुझे मेल कर सकते हैं, मैं आपको मेल आईडी दे दूंगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं अपना मेल आईडी दे दूंगा। आपको किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे डायरेक्ट मेल कर सकते हैं, या और भी किसी तरह का आगे किस तरह का वीडियो देखना चाहते हैं वो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि किस कहीं पे आपको प्रॉब्लम हो रहा है CSC registration करने में या किसी तरह का, मेल करके पूछ सकते हैं या कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए। इस तरीके का बहुत सारा अभी वीडियो इस, इस पे आने वाला है, तो आप चैनल को ज़रूर से ज़रूर subscribe करें। Thank you.